नमस्कार, आप देख रहे हैं SITYOG NEWS और मैं हूं आपके साथ चितरंजन कुमार। अभी मैं मौजूद हूं भाजपा के कार्यालय में और मेरे साथ मौजूद हैं भाजपा के जिला अध्यक्ष मुकेश शर्मा जी। स्वागत है आपका SITYOG NEWS।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
हम बिहार में जो वर्तमान में चल रही राजनीतिक क्रम, घटनाक्रम पर इनसे बात करेंगे। कल तक ये विपक्ष में थे, आज वे सत्ता में आ गए हैं, तो कुछ सत्ता से भी सवाल होगी, कुछ इनसे जानेंगे भी। और आज जो सरकार ब-, बनी है बिहार में, लगातार चर्चा में है, उस पर हम चर्चा करेंगे इनसे कि बिहार में नीतीश कुमार जो हैं वो लगातार पलटी मारते हैं। कल तक mahagathabandhan के साथ थे, आज आपके साथ हैं, तो क्या, अ, इस बार इन लोगों ने बॉन्ड भरवा लिया है कि वे पलटी नहीं मारेंगे?
नीतीश जी तो अपने स्थान पर हैं, लेकिन बीच कालखंड में जो जनता ने जो एनडीए गठबंधन का जो मत दिया था, पीछ-, पीछे के रास्ता से आरजेडी जो है से उनको किडनैप कर लिया। लेकिन अब जो है जो आरजेडी को हम लोग बाहर किए हैं और पुनः नीतीश कुमार जी के साथ बिहार के विकास के लिए जो जनता ने जो मत दिया था उसको हम लोग आगे बढ़ाने के लिए पुनः नीतीश कुमार जी के साथ हम लोग गठबंधन किए हैं और विकास के रास्ते पर बिहार आगे बढ़ेगा। केंद्र सरकार और बिहार सरकार दोनों की जोड़ी मिलकर बिहार तेजी से आगे बढ़ेगा।
नहीं नहीं, अ, मेरा सवाल है कि, अ, लगातार वे पलटी मारते हैं, तो क्या इस बार वे पलटी मारेंगे या नहीं मारेंगे? इसकी गारंटी पेपर आप लोगों ने भरवाया है?
गारंटी तो विकास का ही है और भारतीय जनता पार्टी विकास के ही बात करती है। और नीतीश कुमार जब भाजपा के साथ रहते हैं तो बिहार में अमन शांति चैन के साथ लोग जीते हैं और ये तो तय करना नीतीश कुमार का है। लेकिन हम बिहार के लिए, बिहार वासियों के लिए भारतीय जनता पार्टी कटिबद्ध है कि कैसे बिहार आगे बढ़े।
अच्छा, चिराग पासवान की बात किया जाए तो वे नाराज़ बताए जा रहे हैं।
चिराग जी नाराज़ नहीं हैं, एनडीए गठबंधन के घटक दल के नेता हैं और एक अच्छे युवा नेता हैं और हमारे प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी के वो हनुमान हैं और उनको बहुत प्रधानमंत्री जी मानते हैं और एनडीए में उनको रहने से एनडीए मजबूत है और कहीं भी तनिक भी संभावना नहीं है कि वह नाराज़ हैं।
यह सवाल जब चिराग पासवान जी से किया गया था तो उन्होंने कहा कि वक्त आने पर देखा जाएगा।
राजनीति है, राजनीति वक्त के साथ बदलता है, लेकिन आज एनडीए में हैं और रहेंगे।
जीतन राम मांझी को लेकर के हम बात करते हैं, वे उनको मुख्यमंत्री तक बनाने का ऑफर मिला फ्लोर टेस्ट से, टेस्ट से पहले। आप लोगों ने ऐसा जीतन राम मांझी जी को क्या दिया जो आपके साथ वे खड़े रहे?
जीतन राम मांझी जी देख रहे हैं कि बिहार के विकास कैसे हो सकता है। आप देखते होंगे कि जब नीतीश जी और तेजस्वी जी की जब सरकार थी तो बिहार किस रास्ता पर चल पड़ा था। बहुत नज़दीक से जनता के बीच में रहने वाले नेता हैं और उनका लोगों पर विश्वास भी है। इसलिए नरेंद्र मोदी जी के जो भारत ही नहीं, भारत के बाहर जो नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री जी के बारे में लोग जो सोचते हैं उसको देखते हुए जो है जीतन राम मांझी जी एनडीए के साथ हैं और बिहार के विकास में हाथ बढ़ा रहे हैं।
औरंगाबाद लोकसभा की बात की जाए तो जीतन राम मांझी पिछले बार जब लोकसभा का चुनाव हुआ था तो उनके प्रत्याशी यहाँ थे और कांटे की टक्कर हुई थी। इस बार भी आपके साथ हैं, क्या देखते हैं?
और मुझे बल मिलेगा, जीतन राम मांझी जी हमारे साथ हैं तो निश्चित तौर पर जो पिछले बार हमारे साथ थोड़ा सा समस्या हो, होती होगी, लेकिन इस बार कोई समस्या नहीं है। एनडीए जो है से यहाँ 12 बजते बजते यहाँ एनडीए के उम्मीदवार जीतेगा।
तीन बार से औरंगाबाद में एनडीए लोकसभा पर कब्जा की हुई है, इस बार कितना आश्वस्त हैं आप?
110%।
भाजपा का ही प्रत्याशी होगा या गठबंधन के प्रत्याशी होंगे?
गठबंधन में है, भाजपा के अभी प्रत्याशी हैं और मैं चाहूँगा, मैं भारतीय जनता पार्टी के जिला अध्यक्ष होने के नाते कि भारतीय जनता पार्टी ही यहाँ से उम्मीदवार घोषित करेगा और निश्चित तौर पर से यहाँ एनडीए की जीत होगी।
लगातार कई बार मीडिया में चर्चा है कि इस बार प्रत्याशी बदले जाएंगे, इसके पीछे कितना सच्चाई है?
समाज में बहुत तरह की बातें, अफवाहें उड़ते रहती है रहती है और यह तय करना केंद्र नरेंद्र मोदी, अमित शाह जी का है, न कि हाँ भारतीय जनता पार्टी के जिला अध्यक्ष के करना है। जो एनडीए के घटक दल के नेता जो तय करेंगे वही उम्मीदवार होगा। हम भारतीय जनता पार्टी के नाते मैं उनको सहयोग करूंगा।
एक इंटरेस्टिंग सवाल है, खेला की बात करने वालों के साथ खेला हो गया, इस पर क्या कहेंगे?
जैसे स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था कि खेल को खेलो और खेल को खेल के तरह खेलो तो एक आनंद आता है। और उन्होंने कहा था कि खेल को अगर बढ़िया से खेलोगे तो जो गीता का ज्ञान तुम्हारे अंदर समाहित होगा। और खेल एक विचार है और इनका विचार जिनका आप नाम ले रहे हैं तेजस्वी जी का, वह खेल सिर्फ उन अपने परिवार के लिए खेलते हैं। तो अपने परिवार के लिए कितना दिन खेल खेलेंगे?
समाज सब कुछ देख रहा है और समाज पैनी नज़र रखा हुआ है। आप नब्बे के दशक में आप अगर याद करेंगे तो आपको ध्यान में आएगा कि जिस प्रकार से लालू प्रसाद जी का जब शासन काल था, उस समय अति पिछड़ा पिछड़ा पर जो दमन हुआ था, अति पिछड़ा यहाँ से पलायन कर रहे थे, अति पिछड़ा के बोलने की शक्ति नहीं था। अगर फॉरवर्ड क्लास राजपूत समाज को देख देख सकते हैं या भूमिहार समाज को देख सकते थे तो उन लोगों की लड़ने की शक्ति थी। लेकिन हमारे जैसे पचपौनिया, बढ़ी, लोहार, कानू, बैस, ऐसे जो समाज, जो छोटे छोटे समाज जो था, उन पर जितना शोषण होता था, वह गांव छोड़कर पलायन करते थे। इसलिए वह खेला उसी प्रकार से खेलेंगे कि लालू प्रसाद जी जब रेल मंत्री थे तो नौकरी के नाम पर गरीबों से जो एक कट्ठा, दो कट्ठा, चार कट्ठा जमीन था, वह लेने के काम करते थे। उसी प्रकार के तेजस्वी जी खेला खेलने की बात कर रहे थे और खेला खेले, बुरी तरह से वह हार गए हैं और वह परास्त हो गए हैं, इसलिए उनके पास दम नहीं है।
इंडिया गठबंधन में लगातार टूट हो रही है। नीतीश कुमार के टूटने के बाद कई स्थानीय जो पार्टी थी वो टूट कर आपके साथ जुट रही है, इसके पीछे क्या कहेंगे?
देखिए, यहाँ विचारधारा की बात है। भारतीय जनता पार्टी के नेता और इनके जो घटक दल हैं वह सभी एक विचार के लिए जीते हैं। इंडिया गठबंधन के पास कोई विचार नहीं है। जो व्यक्ति जो भारत श्री राम के दिलों में बसता है, उसको जो है से उनके शहजादे उनको गाली देते हैं, तो भारत के जितने नागरिक हैं वह बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। श्री राम प्रभु श्री राम जी हमारे आदर्श हैं। अगर हमको कोई गाली देगा तो मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता हूँ। इसलिए इंडिया गठबंधन में जितने लोग हैं, जो समझदार हैं, वह धीरे से कनी काट के एनडीए गठबंधन की ओर अपना कदम बढ़ा रहे हैं। एनडीए गठबंधन दिनों दिन अपना रास्ता मजबूत कर रही है। इंडिया गठबंधन का कहीं स्थान नहीं है, इसलिए उनका चर्चा करना ही बेकार है।
एक सवाल है कि सम्राट चौधरी जब आप लोग विपक्ष में थे और नीतीश कुमार mahagathabandhan के साथ सरकार में थे, वो मुख्यमंत्री थे, तो नीतीश सम्राट चौधरी कहते थे कि मैं पगड़ी तभी उतारूंगा जब तक नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री पद से हटा न दूं। अब तो नीतीश कुमार आपके साथ हो गए हैं, सम्राट चौधरी उप मुख्यमंत्री भी बन गए हैं, अब उनके साथ हमेशा रहेंगे, तो क्या वो पगड़ी उतारेंगे या पगड़ी वैसे ही रहेगी?
मजबूती के साथ पगड़ी बांधे हुए हैं और विकास की यात्रा में चाहे नीतीश कुमार जी के साथ जो विरोधाभास विपक्ष के नाते जो उन्होंने आवाज़ उठाने का काम किया है, वह पगड़ी एक हमारे यहाँ कहा जाता है गांव देहातों में कि पगड़ी बांध लिए, अब यहाँ से हम हटेंगे नहीं। तो निश्चित तौर पर विकास, बिहार के विकास के लिए हमारे यशस्वी प्रदेश अध्यक्ष और बिहार के उप मुख्यमंत्री श्री सम्राट चौधरी जी ने जो पगड़ी बांधा है, वह गंगा अविरल बहता रहे और यहाँ का समाज जुड़ता रहे और बिहार में विकास हो, बिहार में बहार हो और नीतीश कुमार के साथ हम लोग कदम से कदम मिलाकर चलेंगे।
सूत्रों से खबर है कि लास्ट फरवरी या फर्स्ट मार्च तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का औरंगाबाद में कार्यक्रम बन रहा है, इसके पीछे क्या रीजन है और क्या सच्चाई है कि प्रधानमंत्री जी औरंगाबाद में रैली करेंगे?
विकास के दौर पर माननीय प्रधानमंत्री जी का बिहार में फर्स्ट फेज में तीन स्थानों पर दौरा है। पहला बेतिया, दूसरा बेगूसराय और तीसरा औरंगाबाद। यह फर्स्ट फेज में जो उनका प्रवास है, बिहार के विकास के लिए कुछ करने की योजना है। इस दृष्टि से माननीय प्रधानमंत्री जी का कार्यक्रम हो सकता है कि इसी मंथ में जो लास्ट तारीख हो या अगले मंथ में फर्स्ट वीक में माननीय प्रधानमंत्री जी का आम सभा हो, प्रवास हो, ऐसे हमको प्रदेश के द्वारा जानकारी प्राप्त हुई है और उसके लिए हम लोग व्यवस्था में हम लोग लगे हुए हैं कि कब प्रधानमंत्री जी के कार्यक्रम मिलेगा कि ताकि प्रधानमंत्री जी को हम लोग भव्य मगध क्षेत्र में स्वागत करें, औरंगाबाद की धरती पर स्वागत करें कि ताकि यहाँ से एक ऊर्जा मिले कि पूरे बिहार भर में mahagathabandhan, जो लठित गठबंधन जिसको कह सकते हैं, जिस प्रकार से जन आशीर्वाद, जन जन विकास विश्वास यात्रा लेकर तेजस्वी जी औरंगाबाद में आ रहे हैं या बिहार में घूमने का काम कर रहे हैं, मुझे समझ में नहीं आता है कि वह कौन से जन विश्वास यात्रा लेके चल रहे हैं, किस पर विश्वास करेंगे।
अपने परिवार पर विश्वास करेंगे कि जनता पर विश्वास करेंगे, समझ में नहीं आता है कि किस मुंह लेकर जो है इसे बिहार में विश्वास यात्रा निकाल रहे हैं। वह mahagathabandhan के नेता ही बतावेंगे और वही बता सकते हैं कि lalu yadav जी के बड़ी बेटी राज्यसभा सांसद हो सकती है, उनके बेटा जो है से एमएलए विधायक हो सकता है, उनके बेटा ही उप मुख्यमंत्री हो सकता है, उनकी पत्नी ही राज्यसभा सांसद हो सकती हैं, उनकी और एक बेटी जो है से सांसद के चुनाव लड़ने के लिए योजना बना रही है, उनकी बहू जो है से चुनाव लड़ने की योजना बना रही है। तो समझ में नहीं आता है कि किस विश्वास के बात करते हैं तेजस्वी जी, यह उन्हीं से पूछा जा सकता है।
औरंगाबाद का एक बड़ा समस्या उत्तर कोयल नहर है और जब जब चुनाव आती है लोकसभा की तो यहाँ के जो सांसद हैं, यहाँ के जो जनप्रतिनिधि हैं, उत्तर कोयल नहर याद आती है। तो इस बार क्या लगता है, प्रधानमंत्री पिछले लोकसभा चुनाव में भी आए थे और उत्तर कोयल नहर को लेकर के बात कही थी, इस बार अगर प्रधानमंत्री मोदी जी आ रहे हैं औरंगाबाद तो उत्तर कोयल नहर को आप किस दिशा में देखते हैं?
दे, देखिए, यह जो है नई समस्या नहीं है, यह कोई भारतीय जनता पार्टी के यहाँ सर, सांसद हैं उनके समय की ये समस्या नहीं है, यह बहुत पुरानी समस्या है। लेकिन इसमें ऐसे दो तीन राज आ जाते हैं जिसके कारण से जो है कभी हमारे बिहार में सरकार होती है तो कभी झारखंड में सरकार नहीं होती है, कभी झारखंड में सरकार होती है तो छत्तीसगढ़ में सरकार नहीं होती है। ये समस्या है। लेकिन प्रधानमंत्री जी ने इसके योजना बनाए और हमको लगता है कि काम शुरुआत है और हमको लगता है कि चुनाव के बाद हमको लगता है कि वो काम माने करीब करीब माने प्रगति पर हो जाएगा और अगले वर्ष 2024 के अंत या 25 में हमको लगता है कि पूर्ण रूप से वह काम होकर तैयार हो जाएगा।
तो क्या लगता है 2025 तक औरंगाबाद के किसानों को उत्तर कोयल नहर से पानी मिल जाएगी?
जी बिल्कुल।
तो ये थे हमारे साथ भाजपा के जिला अध्यक्ष मुकेश शर्मा जी और इनसे हमने कई तरह के बात किया, बड़ा ही शालीनतापूर्वक इन्होंने सारे सवालों का जवाब दिया। तो मैं हूं आपके साथ चितरंजन कुमार और आप देख रहे थे SITYOG NEWS, कैमरा पर्सन अंकित के साथ औरंगाबाद।